नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ को देखते हुए फसल राहत योजना लागू। अनियमित मानसून सुखाड़ की स्थिति को देखते हुए राज्य सरकार ने फसल राहत योजना लागू की है। सरकार फसल क्षति का आकलन कर किसानों को मुआवजा देगी। इसके तहत राज्य सरकार 30 से 50 प्रतिशत तक फसल की क्षति होने पर किसानों को प्रति एकड़ तीन हजार रुपये, अधिकतम पंद्रह हजार रुपये और 50 प्रतिशत से अधिक तक फसल की क्षति होने पर प्रति एकड़ चार हजार रुपये, अधिकतम बीस हजार रुपये की सहायता राशि प्रदान करेगी। बता दें, यह योजना पूर्ववर्ती प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत सार्वजनिक धन की सुरक्षित रखने और किसानों के कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए लाया गया है। सहायता राशि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तहत किसानों के बैंक खाते में दी जाएगी। यह जानकारी कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने गुरुवार को पत्रकारों से बातचीत करते हुए दी है। Jharkhand में पाँच दिनों तक बारिश नहीं, अगले पाँच दिनों में भी जिलों में भारी वर्षा होगी, इसकी संभावना कम नजर आ रही है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिक डॉक्टर राजन चौधरी ने कहा है कि अगले पाँच दिनों के बीच कहीं-कहीं हल्के मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। इस दौरान आसमान में बादल छाए रहेंगे। वैज्ञानिक के अनुसार 23 जुलाई को 22 मिलीमीटर, वहीं 24 और 25 को 12, 26 को 10 और 27 को 12 मिलीमीटर बारिश होने की संभावना है। विभाग ने किसानों को सामान्य सलाह देते हुए कहा है कि ऊपरी खेतों में वर्षा की अनियमितता को देखते हुए कम अवधि एवं कम पानी की आवश्यकता वाली फसल यथा अरहर, उड़द, मड़ुआ, ज्वार आदि की खेती को प्राथमिकता दे। Jharkhand में सुखाड़ का 10 दिन बाद होगा आकलन, क्षति देगी सरकार। Jharkhand के कृषि मंत्री बादल ने कहा है कि राज्य में इस वर्ष अब तक अंठावन फीसदी कम बारिश हुई है। बारिश के अभाव में पैंसठ प्रतिशत धान का बिचड़ा लगाया जा सका है, जबकि अभी तक महज मुश्किलम दस प्रतिशत रोपनी ही हो पाई है। इसे देखते हुए विभाग ने लॉन्ग टर्म की बजाय शॉर्ट टर्म कल्टीवेशन प्लान बनाया है। बादल के मुताबिक किसानों को नए सिरे से कम समय में होने वाले प्रभेदों का बिचड़ा किसानों को उपलब्ध कराने का निर्देश कृषि सचिव के माध्यम से कृषि निदेशक को दिया गया है। बता दें, सभी उपायुक्तों को निर्देश दिया गया है कि वैकल्पिक फसल की योजना तैयार रखें। कृषि मंत्री ने कहा है कि सरकार किसानों को लेकर संवेदनशील है। विभाग अगले सात से दस दिनों तक मानसून की स्थिति का इंतजार करेगा, उसके बाद देखा जाएगा कि कहां कितनी बारिश हुई है और कितनी खेती हो पाई है।
वन महोत्सव पर घोषणा, हर पेड़ पर पाँच यूनिट बिजली फ्री। मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करते हुए जिस प्रकार हम विकास की सीढ़ियां चढ़ रहे हैं, उससे विनाश को भी आमंत्रण दे रहे हैं। अगर सामंजस्य नहीं बैठाया तो मनुष्य जीवन को ही इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। जीवन जीने के लिए पेड़ का होना जरूरी है। किसी भी वजह से पेड़ कटता है तो उसकी भरपाई पेड़ लगाकर होनी चाहिए। यह हम सभी को मिलजुल कर सुनिश्चित करना है। वन महोत्सव कोई एक दिन का कार्यक्रम नहीं, बल्कि हर दिन वन महोत्सव होना चाहिए। जलवायु परिवर्तन पूरे विश्व में एक बड़ी चुनौती के रूप में उभर रहा है। जलवायु परिवर्तन से हमें सचेत रहने की आवश्यकता है। सीबीएसई ट्वेल्थ रिजल्ट, आराध्य जैन को निन्यानवे पॉइंट चार प्रतिशत अंक। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने शुक्रवार को बारहवीं का रिजल्ट जारी कर दिया है। बता दें, इस वर्ष बानवे पॉइंट सात एक प्रतिशत छात्र छात्राएं पास हुए हैं। रांची के सरला बिरला पब्लिक स्कूल के छात्र आराध्य जैन ने निन्यानवे पॉइंट चार फीसदी अंक हासिल किए हैं। इसके साथ ही वह स्कूल टॉपर बने हैं। उन्होंने कहा है कि वे सीए बनना चाहते हैं। केंद्रीय विद्यालय सीसीएल रांची की बारहवीं की छात्रा प्रगति चौरसिया ने तिरानवे पॉइंट छः प्रतिशत अंक हासिल किए हैं। इसके साथ ही वह स्कूल टॉपर बनी है। ये जज बनना चाहती है। पीएम मोदी से दिल्ली में मिले सांसद संजय सेठ। रांची से बीजेपी सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। देश में पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति निर्वाचित होने पर आदिवासी अंगवस्त्र और पगड़ी पहनाकर उन्हें सम्मानित किया। पीएम मोदी को पत्रिका प्रगति 2021-22 की प्रति भेंट की। सांसद संजय सेठ की माने तो पीएम ने बुक बैंक की सराहना करते हुए एक टॉय बैंक की स्थापना करने का निर्देश दिया ताकि रांची के विभिन्न आंगनबाड़ी केंद्रों में खिलौने उपलब्ध कराए जा सके। देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के सम्मान में बीजेपी के सम्मान यात्रा। द्रौपदी मुर्मू के देश का प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित होने पर Jharkhand बीजेपी की ओर से रांची में शुक्रवार को सम्मान यात्रा निकाली गई। यह सम्मान यात्रा सहजानंद चौक तक निकाली गई। इस दौरान बीजेपी नेताओं व कार्यकर्ताओं का उत्साह देखते ही बन रहा था। आपको बता दें कि देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति के रूप में इनके नवनिर्वाचित होने पर भाजपा में उत्साह का माहौल है। निजी स्कूलों के रजिस्टर की होगी जांच। Jharkhand के निजी स्कूलों के नामांकन रजिस्टर की जांच की जाएगी। स्कूलों में नामांकन रजिस्टर को देखकर बीपीएल बच्चों के नामांकन के लिए सीट निर्धारित की जाएगी। नामांकन के लिए जमा आवेदन की जांच भी अब स्कूल नहीं करेगा।
Jharkhand शिक्षा परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने इस संबंध में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि निजी स्कूलों में प्रवेश कक्षा में 25 फीसदी सीट बीपीएल बच्चों के लिए आरक्षित है। स्कूलों में प्रवेश कक्षा में उपलब्ध सीटों की वास्तविक संख्या की जानकारी प्रत्येक स्कूल के नामांकन रजिस्टर के आधार पर प्राप्त की जाए, ताकि उन सीटों पर बीपीएल बच्चों का नामांकन सुनिश्चित किया जा सके। नक्सलियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन में तीन केन बरामद। Jharkhand के लातेहार में पुलिस बलों को नुकसान पहुँचाने के उद्देश्य से जंगल में केन बिछाए गए थे, लेकिन पुलिस ने नक्सलियों के मंसूबे पर पानी फेर दिया है। सर्च ऑपरेशन के दौरान पुलिस ने तीन केन बरामद कर उसे निष्क्रिय कर दिया। बता दें, लातेहार जिले के सदर थाना क्षेत्र के खैरा जागीर गाँव के समीप केतकी जंगल से पुलिस व सीआरपीएफ के संयुक्त सर्च ऑपरेशन में तीन केन बरामद किए गए। बरामद तीनों केन को पुलिस के निरोधक दस्ते से निष्क्रिय कर दिया गया। कार्तिक उरांव कॉलेज में इंटर पढ़ाई बंद से नाराज छात्रों ने किया सड़क जाम। कार्तिक उरांव कॉलेज गुमला में इंटरमीडिएट में नामांकन बंद होने से आक्रोशित छात्रों ने गुमला शहर के टावर चौक के समीप नेशनल हाईवे को जाम कर दिया। आपको बताते चले कि महाविद्यालय प्रबंधन ने इस सत्र से कॉलेज में इंटर विज्ञान, वाणिज्य व कला संकाय में पढ़ाई बंद कर दिया है। छात्रों ने प्रशासन से मिलकर कॉलेज में इंटर की पढ़ाई चालू रखने की मांग की थी। ज्ञात हो कि इससे पहले भी महाविद्यालय परिसर में बंद कर छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया था। तब सीओ और थानेदार ने भी उन्हें समझाने की कोशिश की थी, लेकिन छात्र नहीं माने। आज का दिन श्री वंशीधर नगर वासियों के लिए ऐतिहासिक। शनिवार 23 जुलाई को श्री वंशीधर नगर अनुमंडल वासियों के लिए ऐतिहासिक दिन होगा, चूँकि इस दिन भारत के मुख्य न्यायाधीश justice N V Ramana Shri Vanshidhar Nagar में बनकर तैयार अनुमंडलीय न्यायालय का दस बजकर पैंतालीस मिनट पर ऑनलाइन उद्घाटन रांची के धुरवा से करेंगे। उद्घाटन समारोह में Jharkhand उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन, जोनल जज रत्नागर भेगरा सहित अन्य न्यायाधीश उपस्थित रहेंगे। श्री वंशीधर नगर में सब डिवीजन कोर्ट के उद्घाटन समारोह की तैयारी का जायजा शुक्रवार को कार्यक्रम स्थल पर पहुंचकर गढ़वा जिले के पीडीजे राजेश शरण सिन्हा ने लिया। बाबा बैद्यनाथ धाम में अस्सी हजार कांवरियों ने किया जलार्पण। राजकीय श्रावणी मेला 2022 के नवम दिन शुक्रवार को प्रातः तीन बजकर चौवन मिनट से बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर का पट खुला। प्रातःकालीन कांचा जल पूजा व उसके बाद सरकारी पूजा हुई। सरकारी पूजा संपन्न होने के बाद आम श्रद्धालुओं का जलार्पण शुरू हुआ। बता दें, श्रावणी मेले के नौवें दिन भी कांवरियों व श्रद्धालुओं की कतार तड़के सुबह नेहरू पार्क तक पहुँच गई थी। बाबा बैद्यनाथ मंदिर में शाम पाँच बजे तक लगभग अस्सी हजार कांवरियों ने जलार्पण कर लिया था।
सीएम Hemant से मिलकर महिला हॉकी खिलाड़ियों ने साझा किया अमेरिका दौरा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से शुक्रवार को कांके रोड Ranchi स्थित मुख्यमंत्री आवास कार्यालय में पिछले महीने अमेरिका में आयोजित खेल एवं सांस्कृतिक आदान प्रदान कार्यक्रम में हिस्सा लेकर Jharkhand वापस लौटी पाँच महिला हॉकी खिलाड़ी पुंडरी सारू, जूही कुमारी, प्रियंका कुमारी, हेनरीता टोपो और पूर्णिमा नेती ने मुलाकात की। बता दें, सभी खिलाड़ियों ने मुख्यमंत्री के समक्ष अमेरिका दौरे के अनुभवों को साझा किया और मुख्यमंत्री के प्रयासों की सराहना की। धन्यवाद।